हेलो दोस्तों, आज हम बनाएंगे उबले हुए आलू से बहुत ही Tasty नाश्ता। तो पाँच मिनट में बन के तैयार हो जाता है और इतना Tasty होता है कि आप एक बार बनाएंगे तो बार-बार बनाने का मन करेगा। तो चलिए फटाफट से शुरू करते हैं। तो ये एक बर्तन में हमने पानी उबालने रख दिया था, तो उसमें हम दो कच्चे आलू को काट के डाल देंगे और इन्हें दस मिनट तक उबलने देंगे। दस से बारह मिनट भी लग सकते हैं मीडियम फ्लेम पे। तो ये आप देखिए, तो दस बारह मिनट हो गए हैं, तो ये आलू हमारे अच्छे से उबल गए हैं। तो हमने चेक कर लिया था थोड़ा। तो उसके बाद हम ये छन्नी में रख देंगे ठंडा करने के लिए। तो ये हल्के ठंडे हो गए हैं। तो एक प्लेट ले लेंगे और इसे आलू को हम इसमें डाल देंगे। तो हल्के गर्म है ये अभी भी। तो इसी टाइम पे हम क्या करेंगे, एक कांटा ले लेंगे और इसे मैश कर लेंगे। तो बिल्कुल बारीक कर लेंगे हम इससे, एकदम से अच्छे से हो रहे हैं ये आलू मैश भी। तो ऐसे करके और बिल्कुल बारीक कर लेंगे इसको, कोई भी गुठली ना रहे। तो ये आप देखिए हमने मैश करके बिल्कुल तैयार कर दिया है। तो उसके बाद हम एक बारीक कटा हुआ प्याज इसमें डाल देंगे। थोड़ा बारीक ही रखेंगे प्याज को। उसके बाद थोड़ा थोड़ा ज़्यादा सा धनिया डाल लेंगे, बारीक काट लेंगे। थोड़ा सा जीरा डाल लेंगे, साबुत जीरा है ये। और नमक डाल लेंगे स्वाद के अनुसार। उसके बाद थोड़ा सा लाल मिर्ची पाउडर डाल लेंगे, आधी चम्मच से भी कम ही है। थोड़ा सा गरम मसाला डाल लेंगे और थोड़ा सा हम ये चाट मसाला डाल रहे हैं ताकि हमारे जो नाश्ता है वो अच्छा चटपटा सा बने। तो इसको हम मिक्स कर लेते हैं अच्छी तरह से आलू में। आलू और जो मसाला है वो अच्छी तरह से मिक्स हो जाए। आप चाहे तो हाथ से इसे मिक्स कर सकते हैं। तो ये हमने मिक्स कर दिया है इसको अच्छी तरह से। उसके बाद हम ये एक छोटी छोटी कटोरी कॉर्नफ्लावर ले रहे हैं। तो ये अगर वैसे चम्मच से नापेंगे तो चार मीडियम साइज़ के चार चम्मच हो जाएंगे। तो ये डाल लेंगे और इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। तो जैसे डो बनता है वैसे ही इसको बना लेते हैं, अच्छी तरह से मसल के मिक्स करके। और ये डो बन जाएगा, बिल्कुल आसानी से बन जाएगा। हल्का सा इसमें तेल डाल लेंगे, हल्का सा, जैसे ये हाथों पे चिपक रहा है, हम पहले डालना भूल गए थे, तो हल्का एक चम्मच के करीब हम तेल डाल लेंगे इसमें और फिर इसको अच्छे से डो बना लेंगे। तो ऐसे ही मिक्स करके, तो ये आप देखिए हमने डो बना के बिल्कुल तैयार कर दिया है। तो हल्का सा हम प्लेट पे तेल डाल लेंगे और थोड़ा सा इसको पूरे में फैला लेते हैं। आप चाहें तो दूसरी प्लेट पे कर सकते हैं ये वो तेल लगा के। तो ऐसे रखेंगे और इसको अच्छी तरह से दबा देंगे। आप चाहे तो किसी कटोरी से इसे सेट कर सकते हैं, बिल्कुल आसानी से हो जाएगा।
तो ऐसे ये आप देखिए तो हमने सेट करके एकदम तैयार कर दिया है। चाकू ले लेंगे और इसको थोड़े बड़े बड़े उसमें कट कर लेंगे ऐसे करके। तो एक बार हमने कट कर लिया तो एक बार और हमें कट करना है और उसके बाद हम क्या करेंगे, इसको ऐसे तो हल्का हल्का तिरछे में इसे कट कर लेंगे ऐसे करके। ये आप देखिए तो ऐसे ही हम पूरे जितना भी हमारे पास है ये डो, वो ऐसे ही कट कर लेंगे और इतने अच्छे अच्छे पीस निकल के आ जाएँगे एकदम से, कोई भी झंझट नहीं है। तो ये हमने पूरा कट कर लिया इस वाले को। तो ये हम निकाल के दिखा देते हैं एक बार। तो ये आप देखिए कितने अच्छे पीसेस निकल के आ रहे हैं। तो इसको हल्का सा हम उंगलियों से सेट कर लेंगे, बिल्कुल एकदम सही हो जाएगा और ऐसे ही सारे बना लेंगे। तो ये आप देखिए हमने बना के तैयार कर दिए। तो इधर हमने दो बड़े चम्मच तेल गरम कर लिया था। तो इसको तेल अच्छा गरम होने पे हम ये नाश्ता जितना भी इसमें आएगा उतना डाल लेते हैं। गैस को मीडियम पे ही रखेंगे। तो ऐसे करके आप चाहे तो इसे बच्चों के टिफ़िन के लिए भी बना सकते हैं और कुछ अच्छा खाने का मन करे तो आप पाँच दस मिनट में इसे बना के आराम से तैयार कर सकते हैं। पाँच मिनट ही लगते हैं ज़्यादा करके, दस भी नहीं लगेंगे। और हल्का थोड़ी देर तक हम बिल्कुल भी इसे छेड़ेंगे नहीं, तो थोड़ी देर के बाद ही हम इसको पलटेंगे। तो ये आप देखिए हल्का हल्का कलर चेंज होने लग गया है। तो ऐसे ही उलट पलट करके दो चार बार और अच्छा कलर आने तक हम इसे अच्छी तरह से सेक लेंगे। तो ये आप देखिए अच्छा कलर भी इसमें आने लग गया है। एक बार और हम फिर से पलट लेते हैं और एकदम करारा करारा सा नाश्ता बनके बिल्कुल तैयार हो जाएगा। तो ये देखिए आप दोनों साइड से सिक के एकदम तैयार हो गया है। आप देख सकते हैं कितना अच्छा कलर इसमें आ गया है। तो एकदम करारे हो गए हैं ये। तो अब हम निकाल लेते हैं। तो ऐसे ही करके थोड़ा सा इसे साइड पे रोक लेंगे और जो भी इसमें तेल होगा तो वो नीचे चला जाएगा कढ़ाई में और जो और बचे हैं उसको भी ऐसे ही बना लेंगे। तो ये हमने सारा ही बना के तैयार कर दिया है। तो अगर आपको ये वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। कमेंट में हमें ज़रूर बताएँ कि आपको ये aalu ka nasta कैसा लगा। तो ये आप देखिए, इसे सॉस के साथ, चटनी के साथ आप खा सकते हैं। Thank you.